अग्दम बढ़िया बनती है ये बैंगन करी आप ज़रूब ट्रॉय करके देखिए ओनियन टामाटर कुछ भी इस्तिमाल नहीं किया है फिर भी ये बैंगन करी एग्दम बढ़िया बनती है नमस्कार मैं एश्वीनी मेरे किचन में आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आज हम बानाने वाले हैं बैंगन करी और इस बैंगन करी में हम प्याज टमाटर का बिलकुल इस्तिमाल नहीं करने वाले और ये करी एकदम बढ़िया बनती है तो चलिए हम देखते हैं उस आप अश्वीनीश कीचन को फेस्बुक इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं तो बैंगन करी के लिए हमें लगने वाला है यहाँ पे मेने बैंगन लिये हैं यह यहाँ पे फ्रेश कोरियंडर यह यहाँ पे मस्टर सीट्स क्यूमीन सीट्स यह हिंग य यह यहाँ पे पैन में पीनट्स रोस्ट करके फिर मिक्सी में ग्राइंड करके लिए हैं यह धनाजिरा पाउडर यह तर्मरिक पाउडर यह होममेड कांदालसुन मसाला लिया है जो मैं कुकिंग के लिए यूज करती हूँ आप भी आपका कुनसा भी मसाला ले सकते हैं जो यह जो री को कुनट है जो हमने उइल में उइल pushes करके लिया है और इसमें डाल के लेते हैं फिर फानली यह कोरेंडर इसमें डाल के लेते हैं अब यह सब मसाले हम मिक्सी में में पहले हम बेंगन का मसाला बना के लेते हैं, यह जो रोस्टेड पीनट हमने मिक्सी में ग्राइंड करके लिए थे वो डाल देते हैं इसमें, फिर यह होमेड कांदालुसुन मसाला, यह दनाजिरा पाउडर, यह टर्मरिक पाउडर, और फाइनल यह सौल्ट, अब यह सब मसाल हम अच्छे से मिक्स करके लेते हैं, हमने सब मसाले अच्छे से मिक्स करके लिए हैं, अब यह हमारा बेंगन का मसाला रेडी है, हम इसको बाउल में निकाल देते हैं, अब यहाँ पे मैंने यह बेंगन लिए हैं, हम उनको कट करके लेते हैं, इनको अच्छे से दो के लिए इस तरीके से हमें बैंगन को कट करके लेना है ये इसी तरीके से हम ये बाकी के बैंगन हम कट करके लेते हैं हमने ये सब बैंगन अच्छे से कट करके लिए हैं अब इसमें ये मसाला डाल के लेते हैं उसके ऐसे बीच ओ बीच हमें ये मसाला डाल के लेना है ऐसे बीच में से हमें ये पोरा मसाला जो है अच्छे से स्टफ करके लेना है ये ऐसा बैंगन दिखेगा मसाला अच्छे से स्टफ करने के बाद ये बाकी की भी बैंगन में हम ऐसे ही मसाला भर के लेंगे ये बैंगन के बीचो बीच ऐसे मसाला भर के लेना है इन सब बैंगोनों में हमने मसाल अच्छे से बर के लिया है और इतना मसाला हमारा बाकी है तो ये हम मसाला ओइल में फ्राइ करके लेंगे ये ग्यास ऑन कर देते हैं इसमें ये ओईल डाल के लेते हैं ये ओईल अच्छे से गरम हो गया है इसमें ये डाल देते हैं क्यूमिन सीट्स फिर डाल देते हैं मस्टर हम सब बैंगन इसमें डाल देते हैं अब इन बैंगोनों को आइल में अच्छे से फ्राय करके लेना है अब ये बैंगन आइल में अच्छे से फ्राय हो गए है यो जो मसाला बाकी था वो हम इन बैंगोनों के साथ आइल में अच्छे से फ्राय करके लेते हैं गैस की फ्लेम मेडियम कर देते हैं, इन बेंगोनों को इन मसालों के साथ अच्छे से फ्राय करके लेते हैं, अब ये बेंगल और मसाले ओईल में अच्छे से फ्राय हो गए हैं, हम इसमें अब गरम पानी डाल के लेते हैं, गरम पानी ही डालना है, इससे क्या होता है, ये ग् पतली गाड़ी जैसे चाहिए उस हिसाब से आप पानी डाल के लिए हमने ये गरम पानी डाल के लिए है आप यह पर देख सकते हैं ये ग्रेवी को अच्छे से उबाल आ गया है हम क्या करेंगे ग्यास की फ्लेम लोग कर देंगे धक्कन रखकर एक 20 मिनट हम इन बेंगोनों को पका कर लेंगे 20 मिनट हो गये है हम अब देखते हैं बेंगन पके है या नहीं कलर एकदम बढ़िया आ गया है बेंगन पके है या नहीं ये देखने के लिए ये बेंगन का जो ये डंठल है वो हमें प्रेस करके देखना है वो अच्छे से प्रेस हो रहा है बेंगन का डंठ रेडी है आप जरूर ट्राइ करके देखिए